इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह डाइबेटीज के लोगों में बलड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है F.P.G.M. एक फोटे टेबलेट पी-ार को भोजन के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर ले आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं, तो आपके बलड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किड्नी का नुकसान, अंधापन, नसों से संबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है। याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवनशेली डाइबेटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका बलड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए। इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हिरदे रोग था तो अपने डॉक्टर को बताएं। ये उप्यूक नहीं हो सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके बलड शुकर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके बलड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए बलड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।